कि अगर अखिलेश यादव जी आएंगे यहाँ पे तो उनसे मीडिया सवाल करेगा कि अयोध्या का विकास आपने क्यों नहीं किया। अगर राहुल गांधी जी आएंगे तो उनसे मीडिया सवाल करेगा कि अयोध्या के प्रति आपके पार्टी का बेरुखी क्यों था। अगर मल्लिकार्जुन खड़गे आएंगे उनसे राम पे सवाल होगा। और ये लोग अस्तित्व को नकारना चाहते हैं, ये लोग जो है इस चीज़ों को गलत दिखाना चाहते हैं, इसलिए डर के मारे नहीं आ रहे हैं। क्या बात करते हैं, अपराधी लोगों को तो आप लोग नेता बनाते हैं बड़ी चाव से, और उससे ये सवाल नहीं पूछते हैं कि तुम अपराधी हो तो काहे नेता बन रहे हो, काहे कि बगल से एगो पिस्टल निकालेगा इधर ठाए कर देगा, बस आपका सवाल जो है सारा फाए से ऊपर चला जाएगा। काहे नहीं पूछते हैं? बहुत सारे अपराधी लोग नेता बन जाते हैं, जाइए माइक ठूसिए और पूछिए कि काहे तुम नेता बन रहे हो, तुम नेता के लायक नहीं हो। उन्होंने अस्पताल का बात किया कि बोला कि आदमी को चोट लगेगा तो कि, तो अस्पताल जाएगा कि आ, आ, मंदिर जाएगा। आदमी के किडनी में प्रॉब्लम होगा तो बिहार के सरकारी अस्पताल में जाएगा कि सिंगापुर में जाके इलाज कराएगा? वो अपने पिताजी का इलाज सिंगापुर में करा रहे हैं। जरा बताइए, गरीब मुसलमान, गरीब यादव, गरीब ब्राह्मण, गरीब पासवान, गरीब राजपूत क्या अपने बच्चे का इलाज जो है सिंगापुर में जाके करा पाएगा क्या? ने उस, उस केस को खारिज कर दिया ना। मुझे देशद्रोही बनाया गया था, एनएसए लगा दिया गया था। मैं राम भक्त हूँ, मैं देश से प्यार करता हूँ, मैं राष्ट्रवादी हूँ, लेकिन मेरे ऊपर एनएसए लगा दिया गया था। पहले तो मैं आपको रोकना चाहता हूँ, जितने भी पत्रकार लोग कहते हैं कि मंदिर पे विवाद था, विवादित जगह था, वो वो विवादित जगह नहीं था, वो राम का जगह था। उसे कुछ लोगों ने विवादित बनाने का प्रयास किया, तो जिन लोगों ने विवादित बनाने का प्रयास किया वो लोग विवादित थे, वो जगह विवादित नहीं था, वो राम का था, राम का है और राम का ही रहेगा वो जगह।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines India. मेरा नाम है विनोद शर्मा। 22 जनवरी की ऐतिहासिक तारीख और ऐतिहासिक दिन का इंतजार पूरा देश नहीं बल्कि पूरी दुनिया कर रही है। तमाम लोग देश के कोने-कोने से अयोध्या धाम में पहुंच रहे हैं, लेकिन आज मैं ऐसे व्यक्ति से आपको मिलवाने जा रहा हूं जो खुद में एक शख्सी-, शख्सियत हैं और इस वक्त अयोध्या में मौजूद हैं, यानी कि मेरे साथ manish kashyap हैं। मनीष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये राम की पावन नगरी जिसके सीने पे जो है सरयू नदी बहता है, वहाँ पे आपने मुझे मौका दिया अपनी बातों को रखने के लिए, तो इसके लिए हेडलाइंस के पूरे टीम को जो है तहे दिल से धन्यवाद।
मनीष जी, आप आए अयोध्या, अभी हाल फिलहाल में ही आप जेल से बाहर आए हैं। अगर मैं जानूं अयोध्या को लेकर आपने जो देखा यहाँ पर, क्योंकि आप आ, कई क्षेत्रों में घूमे हैं, कई जगहों पर घूमे हैं, अयोध्या के विकास को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, Ram Mandir का विरोध करने वाले लोगों को मैं कह देना चाहता हूं कि एक बार आप अयोध्या आइए और अयोध्या के डेवलपमेंट को देखिए कि किस प्रकार से ये एक पुराना शहर जिसको विक्रमादित्य ने बसाया था और लगभग सात हज़ार मंदिर जो है इस अयोध्या शहर में विक्रमादित्य ने बनाया था, चक्रवर्ती सम्राट। उसके बाद से जो है इस अयोध्या शहर पे अनेकों आक्रमणकारियों ने आक्रमण किया, अयोध्या शहर को बर्बाद करने का प्रयास किया। यहाँ पे जो Ram Mandir हुआ करता था, Ram Mandir, उसको जो है तोड़ दिया गया और वहाँ पे जो है मस्जिद बना दिया गया। सबको ये बात की जानकारी है, इतिहास के पन्ने अगर उठा के देखेंगे तो इसकी जानकारी आपको मिलेगी। अयोध्या का नाम बदल के फैजाबाद कर दिया गया, जहाँ पे राम जन्म, राम का जन्म हुआ उसका नाम बदल दिया गया। किस प्रकार से षड्यंत्र मुगलों ने किया, उसके बाद से अंग्रेजों ने हमें किस प्रकार से तोड़ दिया। उसके बाद से भारत आज़ाद हुआ पंद्रह अगस्त को रात के बारह बजे। उसके बाद से आज़ादी के बाद से जो है अंग्रेज चले गए, लेकिन अपने कुछ लोगों को छोड़ दिए थे यहाँ पे। उन लोगों ने कैसे जो है भारत को तोड़ के रखा और अयोध्या के प्रति उन लोगों का सोच क्या था सबको पता है। अयोध्या में मंदिर के तरफ वो अगर वो लोग नहीं देखना चाहते थे तो अयोध्या में एयरपोर्ट बनाने से किसने रोका था? अयोध्या की सड़कों को चौड़, चौड़ा करने से किसने रोका था?
सवाल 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 मनीष भाई मेरा यही है, मनीष सवाल यही है कि चलिए मंदिर पर विवादित जमीन पर विवाद था, लेकिन अयोध्या के विकास को किसने रोका था? समाज
नहीं, सबसे पहले तो मैं आपको रोकना चाहता हूं, जितने भी पत्रकार लोग कहते हैं कि मंदिर पे विवाद था, विवादित जगह था, वो वो विवादित जगह नहीं था, वो राम का जगह था। उसे कुछ लोगों ने विवादित बनाने का प्रयास किया, तो जिन लोगों ने विवादित बनाने का प्रयास किया वो लोग विवादित थे, वो जगह विवादित नहीं था, वो राम का था, राम का है और राम का ही रहेगा वो जगह। ये चीज़ है। आ, इसके बाद से आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
बस सवाल यह है कि आपने जैसे कहा कि एयरपोर्ट बनाने से किसने रोका, स्टेशन बनाने से किसने रोका, मेरा भी सवाल यही है। आप यहाँ पर आए हैं, मैं आपको देखता रहता हूँ सोशल मीडिया पर, आपकी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। आप कहीं भी जाते हैं तो उस क्षेत्र का विकास भी दिखाते हैं, आप उस क्षेत्र की कमियाँ भी दिखाते हैं, लेकिन सवाल यही है कि विकास को किसने रोका था?
देखिए, अभी अयोध्या का जो सरयू का मेन घाट है, मेन घाट से अभी हम लोग बहुत दूर हैं और ये घाट को कितना प्रॉपर तरीके से बनाया गया दिखाइए।
ये जो एयरपोर्ट आज जी, जी।
देखिए, इस पे बाढ़ भी आएगा या कुछ भी आएगा तो इस घाट को कुछ नहीं होने वाला है, कुछ नहीं होने वाला है। कितना भी लोग आ जाए कुछ नहीं होने वाला है। पटना में जाके इस प्रकार का कोई भी साफ सुथरा घाट आप दिखा दीजिए, कोई भी घाट, पटना में गंगा नदी है ना, गंगा पावन नदी है, वहाँ पे जाके एक भी घाट जो है इतना साफ सुथरा, इतना सिस्टमेटिक ढंग से, एक भी घाट पे जो है ये तीन तीन हेलीपैड जो है दिखा दीजिए, एक भी घाट पे जो है इतना बढ़िया तरीके से प्लांटेशन, ट्री प्लांटेशन दिखा दीजिए, एक भी घाट पे जो है सीसीटीवी कैमरा दिखा दीजिए, एक भी घाट पे अच्छे ढंग से लाइट लगा हुआ है लेकिन एक भी घाट पे अच्छे ढंग से लाइट दिखा दीजिए। और देखिए जहां तक नजर जाएगा वहां तक यहाँ पे सफाई दिखेगा, कहीं कोई जो है गंद गंदगी फैलाने का प्रयास भी करेगा तो अयोध्या म्युनिसिपल जो है उसे साफ करता है। तो इस पे क्यों नहीं बात करते हैं, इस विकास पे लोग क्यों नहीं बात कर रहे हैं, जरा सोचिए।
नहीं, आपने कहा कि गंगा है, और वहां पर सबसे ज्यादा जो छठ पर्व, पर्व मनाया जाता है वो बिहार से मनाया जाता है।
देखिए, अगर वहाँ पे एकदम फिक्स घाट बना दिया जाएगा ना तो इन लोगों का रोजी रोटी नहीं चलेगा। हर साल जो है करोड़ों नहीं अरबों रुपया जो है छठ के नाम पे जो है ये लोग डकार जाते हैं। जितना पैसा ये लोग पाँच साल में डकार, डकार जाते हैं उसके आधे पैसे में जो है ना गंगा नदी के दोनों किनारे पटना में घाट परमानेंट इससे मजबूत इससे बढ़िया बन सकता है, लेकिन वो लोग बनाने का प्रयास नहीं करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे सड़कें चौड़ी हो गई है, देखिए कितना कमाल का सड़कें दिख रहा है। देखिए पट्टी भी जो है वो एकदम प्रॉपर तरीके से पट्टी है और पूरा अयोध्या स्वच्छ हो गया है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन गया है, एक हज़ार ट्रेनें चल रही है। इस विकास को कोई जो है विपक्ष वाले जो लोग हैं वो पचा नहीं पा रहे हैं। तो देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, रावण को अपने ज्ञान का अभिमान था। रावण को क्या था?
ज्ञान का अभिमान।
ज्ञान का अभिमान था, और राम को अभिमान था ज्ञान का। तो ये चीजें फर्क जो है समझने की जरूरत है। अभिमान का राम को ज्ञान था और रावण को ज्ञान का अभिमान था। ये जो फर्क जो हुआ ना, इसलिए रावण का पतन हुआ। और यही फर्क जो है कलयुग में वर्तमान समय में भारत के कुछ नेताओं को है। कुछ नेता को अभिमान का ज्ञान है, कुछ नेता को धर्म का ज्ञान है, और वो लोग अयोध्या जैसे शहर का विकास कर रहे हैं, धार्मिक स्थलों का विकास कर रहे हैं। लेकिन कुछ नेता को अपने ज्ञान का ही अभिमान है, कुछ नेता को जो है अपने लगता है कि मेरे पूर्वज जो है वो नाना जी जो है प्रधानमंत्री थे, दादी जो है वो प्रधानमंत्री थे, पिताजी जो है प्रधानमंत्री थे, तो उनको अभिमान हो गया अपने शक्ति का। तो ऐसे लोगों का तो पतन होगा ही होगा।
आपने विकास की बात करी, आपने सड़कों की बात करी, लेकिन आप ही के उप मुख्यमंत्री हैं तेजस्वी यादव, वो कह रहे हैं कि Ram Mandir बनाने से कौन से पेट में रोटी मिलेगी, यहाँ पर तो चढ़ावा चढ़ा के जाएंगे,
अभी देखिए, अभी अभी मैं बताता हूँ, उन्होंने कहा था कि मेडल लाओ नौकरी पाओ। अभी मैनुल हक स्टेडियम में जो है रणजी मैच हुआ था, वो मैच का आ, मैच का स्थिति ये था कि बिहार का दो टीम चला गया। स्टेडियम की स्थिति ऐसी थी कि ऑस्ट्रेलिया के अखबार में बिहार के स्टेडियम के बारे में छपा हुआ था, ऑस्ट्रेलिया के अखबार में इतनी गंदी स्थिति थी। और इतना फजीहत होने के बाद बिहार का वो बोल रहे हैं कि अब स्टेडियम बनाएंगे। पहले बनवा दिए होते, पहले बनवा दिए होते। उन्होंने अस्पताल का बात किया कि बोला कि आदमी को चोट लगेगा तो कि तो अस्पताल जाएगा कि आ, आ, मंदिर जाएगा। आदमी के किडनी में प्रॉब्लम होगा तो बिहार के सरकारी अस्पताल में जाएगा कि सिंगापुर में जाके इलाज कराएगा? वो अपने पिताजी का इलाज सिंगापुर में करा रहे हैं। जरा बताइए, गरीब मुसलमान, गरीब यादव, गरीब ब्राह्मण, गरीब पासवान, गरीब राजपूत क्या अपने बच्चे का इलाज जो है सिंगापुर में जाके करा पाएगा? क्या करा पाएगा? नहीं करा पाएगा। लेकिन वो जो मुख्यमंत्री थे, उनकी पत्नी मुख्यमंत्री थी, ये वर्तमान समय में उप मुख्यमंत्री हैं और स्वास्थ्य मंत्री खुद हैं और पिताजी का इलाज सिंगापुर में करा रहे हैं। यानी इनको अपने ही विकास पे, अपने ही बिहार के डॉक्टरों पे, अपने ही बिहार के सरकारी अस्पताल पे भरोसा नहीं है। तो जिस व्यक्ति को खुद के विकास पे, खुद के डॉक्टर पे, खुद के अस्पताल पे भरोसा नहीं है, वो Ram Mandir पे सवाल करेगा, वो मंदिर पे सवाल करेगा और उसके सवाल पे हम लोग क्या बोलेंगे? कुछ नहीं। उन लोगों को जो है बस ज्ञान नहीं है तभी जो है ये सब सवाल कर रहे हैं।
समाजवादी के अखिलेश यादव जी को निमंत्रण दिया गया, उन्होंने कहा कि जो मुझे निमंत्रण देकर गए आलोक जी, मैं उनको पहचानता नहीं हूं, उनसे मेरा कोई मतलब नहीं है, तो मैं निमंत्रण क्यों स्वीकार करूं। सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, तमाम लोग कह रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी का इवेंट है 2024 चुनाव का, हम इसमें क्यों जाए।
जरा सोचिए, यही मैं बोल रहा हूं ना कि इन लोगों को अपने ज्ञान का अभिमान हो गया है। क्या हो गया है? ज्ञान का अभिमान कि हम बहुत बड़ा ज्ञानी हैं, बहुत बड़ा। जरा सोचिए, Ram Mandir बन रहा है, ये किसी पार्टी का इवेंट है, ये राम भक्तों के आस्था का प्रतीक है। इसे तो इवेंट जो है ये विपक्ष वाले लोग बना दे रहे हैं, बोल बोल के, बोल बोल के, बोल बोल के, बोल बोल के, बोल बोल के। जरा सोचिए, जो अयोध्या में सिर्फ पाँच हज़ार लोगों को रोजगार मिला था, सिर्फ पाँच हज़ार लोगों को, कागज कलम से आप नोट कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स हम लोग दे सकते हैं, सिर्फ पाँच हज़ार लोगों को। अभी अयोध्या सिर्फ और सिर्फ 25 से 30 परसेंट बनी हुई है सिर्फ, और यहाँ पे पाँच लाख लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिला हुआ। अयोध्या के किसी भी कोने में चले जाइए, वहां से 100 मीटर की दूरी पे आपको तीन मंदिर मिलता है। अयोध्या के किसी भी कोने में आप चले जाइए, खड़े हो जाइए, वहां पे 100 मीटर की दूरी पे 100 लोगों को रोजगार जरूर मिला है। अभी इधर देखिए, इधर देखिए प्लास्टर वाले प्लास्टर कर रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे नदी के किनारे जो है प्लास्टर हो रहा है, उन लोगों को रोजगार मिला है। ये जो बना है यहाँ पे रोजगार मिला, सड़कें बनी है, एयरपोर्ट बना, हवाई ये हेलीपैड बना, सब रोजगार मिला हुआ। ये सारी चीज़ें जो है उन लोगों को नहीं दिख रहा है, नहीं पचा पा रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं कि ये बीजेपी का इवेंट है, बीजेपी का इवेंट है, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे। क्योंकि अगर अखिलेश यादव जी आएंगे यहाँ पे तो उनसे मीडिया सवाल करेगा कि अयोध्या का विकास आपने क्यों नहीं किया।
जी।
अगर राहुल गांधी जी आएंगे तो उनसे मीडिया सवाल करेगा कि अयोध्या के प्रति आपके पार्टी का बेरुखी क्यों था। अगर मल्लिकार्जुन खड़गे आएंगे, उनसे राम पे सवाल होगा। और ये लोग अस्तित्व को नकारना चाहते हैं, ये लोग जो है इस चीजों को गलत दिखाना चाहते हैं, इसलिए डर के मारे नहीं आ रहे हैं।
लेकिन सवाल यह है कि आखिर क्या है, आपको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव 2024 का हार रही थी इसलिए सब कुछ हो रहा है, जिस तरीके से विपक्ष कह रहा है? क्योंकि इधर समाजवादी पार्टी कह रही है कि हम हम धर्म की हम धर्म की राजनीति नहीं करते हैं, हम अगला पिछड़ा दलित को जोड़ने का काम करेंगे।
अच्छा, अच्छा, विपक्ष क्या कह रहा है? सुनिए सुनिए, विपक्ष क्या कह रहा है? तो फिर टोपी पहन के काहे जाते हैं आ, ये थी इफ्तार पार्टी में, क्यों जाते हैं, क्यों जाते हैं?
क्यों जाते हैं बताइए? अखलाक जो है जिसके फ्रिज में जो है विवादित मांस पकड़ा गया था, उसके लिए आंसू क्यों बहाते हैं? अफजल गुरु हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है, ऐसे के नारा क्यों लगाते हैं? क्यों शाहरुख खान को जो है आप लोग किंग खान बनाते हैं और कलाम को जो है किंग नहीं मानते हैं? क्यों ये लोग करते हैं? ये जो विपक्ष है कहीं नहीं तो कहीं। अच्छा ये बताइए, पाकिस्तान में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उस समय लगभग तीन करोड़ हिंदू वहाँ पे थे पाकिस्तान में, और भारत में छः करोड़ मुसलमान। भारत में जो छः करोड़ मुसलमान थे उनकी संख्या जो है वर्तमान समय में तीस करोड़ के आसपास हो गई। पाकिस्तान में जो तीन करोड़ हिंदू थे उनकी संख्या जो है आज तीन लाख भी नहीं है। सिर्फ ये सवाल कर देने से क्या दिक्कत है? हम सऊदी अरेबिया को मानते हैं कि वहाँ पे मक्का मदीना है और सऊदी अरबिया में एक भी आतंकवादी नहीं है, ये बात सत्य है, अटल सत्य है। सऊदीया के लोग अच्छे हैं, सऊदी अरबिया के यूएई के लोग अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। तो अच्छा को अच्छा कहने में क्या दिक्कत है? मक्का मदीना है, इसके वजह से सऊदीया का विकास हुआ, ये बात अटल सत्य है। वेटिकन सिटी में एक चर्च है, इसके वजह से वेटिकन सिटी का विकास हुआ, ये बात अटल सत्य है। Ram Mandir है अयोध्या में, इसके वजह से अयोध्या का विकास हुआ, ये बात कहने में क्या हम सांप्रदायिक हो जाएंगे? जरा बताइए। तो ये सच्चाई है। आप जो है सिर्फ और सिर्फ एक पहलू देखना चाहते हैं, दूसरा पहलू नहीं देखना चाहते हैं। और आज डिजिटल जमाना है, डिजिटल मीडिया है, वो दूसरा पहलू दिखाते रहेगा।
आपने कहा डिजिटल मीडिया है, दूसरा पहलू दिखाती रहेगी। आपने भी एक पहलू दिखाया था, लेकिन नौ महीने के लिए आपको जेल में भेज दिया गया।
कोर्ट ने उस, उस केस को खारिज कर दिया ना। मुझे देशद्रोही बनाया गया था, एनएसए लगा दिया गया था। मैं राम भक्त हूँ, मैं देश से प्यार करता हूँ, मैं राष्ट्रवादी हूँ, लेकिन मेरे ऊपर एनएसए लगा दिया गया था, कोर्ट ने खारिज कर दिया। और शायद 1980 में जब इंदिरा गांधी ने एनएसए इंप्लीमेंट किया, उसके पहले 1977 में उनकी सरकार थी और उसके पहले एनएसए का नाम था MISA, maintenance of internal security. उसी मिसा के अंतर्गत जो है ना, शायद मुलायम सिंह जी भी गए थे, लालू प्रसाद यादव जी भी जेल गए थे जब इंदिरा गांधी आपातकाल लगाई थी। एम के स्टालिन जिनके राज्य में मेरे ऊपर एनएसए लगा था, वो खुद जो है MISA, maintenance of internal security के एक्ट के तहत जो है जेल गए थे। तो जिनके ऊपर मिसा लगा, जिनके ऊपर एनएसए लगा, उन लोगों ने इतिहास बनाया है। और छोटा मोटा इतिहास तो मैं अपना खुद बना ही लूँगा। और सात महीने के अंदर कोर्ट ने एनएसए खारिज किया। आप उठा के देख लीजिए, किसी के ऊपर से सात महीने के अंदर एनएसए नहीं खारिज हुआ, क्योंकि कोर्ट को भी पता था कि इसके ऊपर गलत तरीके से एनएसए लगाया गया है।
मनीष जी, जब <clears throat> आप जेल में थे, हमने आपके भाई का इंटरव्यू किया था दिल्ली में।
हाँ।
उन्होंने जो जो हमें चीज़ें बताई कि आर्थिक तौर पर आपको तोड़ने की कोशिश की गई, आपके अकाउंट फ्रीज कर दिए गए, आपके जो इस ऑफिस में बॉय था चाय बनाने वाला या ऑफिस बॉय था, उसको भी कहीं ना कहीं टॉर्चर किया जा रहा था।
देखिए, सुधीर चौधरी जी पे कर्नाटका में एफआईआर हुआ, क्या पूरे आज तक पे एफआईआर हो गया? नहीं, मेरे टीम में जितने लोग काम करते थे उन सब पे एफआईआर हुआ। और कमाल की बात यह है कि वो सारे के सारे अभी मेरे साथ है, किसी ने टीम नहीं छोड़ा। एक लड़के ने टीम नहीं छोड़ा, जो ऑफिस बॉय था उसने भी टीम नहीं छोड़ा, जो एडिटर था उसने भी टीम नहीं छोड़ा, जो सामान इधर से उधर लेके आता था उसने भी टीम नहीं छोड़ा। और जितने लोग हम जेल जाने से पहले थे उतने लोग जेल जाने के बाद भी हैं।
अब जरा सोचिए कि राम ही वैसे वैसे लोगों को मेरे पास भेजे होंगे कि जाओ तुम्हारे अच्छे समय में भी ये लोग साथ रहेंगे, बुरे समय में भी ये लोग साथ रहेंगे, और बुरे समय को अच्छे समय में बदलने में भी ये लोग साथ रहेंगे।
आपको ये ताकत, आपको ये शक्ति, आपको ये पावर कैसे मिली कि आप नौ महीने जेल में भी चले गए, उसके बाद कहीं ना कहीं हालांकि आप, आप, आप इंसान टूट जाता है कहीं ना कहीं।
फौज देखिए,
देखिए हम, हम लोग सोशल मीडिया चलाते हैं, हमारे पास सपोर्ट बहुत ज़्यादा नहीं होती, लेकिन आप जिस तरीके से चट्टान की तरह खड़े रहे, ये पावर, ये शक्ति, ये ताकत कैसे मिली?
देखिए मैं फौजी का बेटा हूँ पहला। दूसरा, आपने सुना होगा कि दुनिया में सबसे ताकतवर माँ होती है। मेरी माँ ने मुझे टूटने नहीं दिया। जरा सोचिए, जिसके ऊपर एक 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 घटना जिसमें मैं संलिप्त भी नहीं था, उस घटने में मुझे मास्टरमाइंड बना के मेरे ऊपर छः केस तमिलनाडु में और चार केस बिहार में रजिस्टर किया गया उस घटना में। उसके अलावा एनएसए मेरे ऊपर लगा दिया गया। टोटल ग्यारह केस मेरे ऊपर रजिस्टर किया गया एक घटना के वजह से। उसके बावजूद जो है मैं नौ महीने के अंदर अंदर जेल से बाहर निकल गया। मैं आठ महीने पे भी निकल सकता था, ग्यारह महीने पे भी निकल सकता था, दस महीने पे भी निकल सकता था। प्रभु श्री राम की कृपा से मैं नौ महीना में ही जेल से बाहर क्यों निकला? क्योंकि एक बार माँ ने मुझे जन्म दिया था और एक बार जेल ने मुझे जन्म दिया है। मुझे मेरा दूसरी बार जन्म हुआ है और मैं दावे के साथ कहता हूं कि जब दूसरी बार जन्म अब हो ही गया है तो कुछ ना कुछ बिहार के लिए और देश के लिए हम लोग करेंगे ही।
जेल में कैसा रहा वक्त, कैसा वक्त गुजरा जेल के अंदर की अगर जेल के अंदर की अगर मैं कुछ
उसके उसके लिए किसी और वीडियो पे बातचीत, उस वीडियो में बातचीत करेंगे। इस वीडियो में जो है अयोध्या में है तो इन सब चीज़ों पे बातचीत।
आप मानते हैं कि आप बड़े भाग्यशाली हैं कि इधर भगवान राम अपने महल में प्रवेश करेंगे टेंट से उठकर, और उधर जो कहा जा रहा था कि जेल के ताले टूटेंगे, मनीष भैया छूटेंगे।
अच्छा, आप ही सोचिए, जिस व्यक्ति के ऊपर दस केस हुआ है, तमिलनाडु में चार अलग अलग जगह पे छः केस हुआ है, बिहार में जो है चार केस हुआ है, उसके अलावा जो है पंद्रह केस में मैं बेल लेके आया हूँ। कितने केस में? पंद्रह केस में एक साथ मैं बेल लेके आया हूँ। वो आदमी जो है बाईस जनवरी से पहले निकल गया। मैं तेईस जनवरी को भी निकल सकता था, चौबीस को भी निकल सकता था, पच्चीस को भी निकल सकता था, मैं जनवरी के बाद भी निकल सकता था। पंद्रह केस है मेरे ऊपर। तमिलनाडु में बेल लेना है, बिहार में बेल लेना है, पुराने केस है उसको भी खोल दिया गया, उसमें भी बेल लेना है, सारे केस में बेल लेना है। कुछ केस का सुनवाई चल रहा है, उसमें जो है हाजिरी, उसमें जो है गवाही चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें ऐसा हुआ मेरे साथ कि मनीष, तुमको कुछ लोग जानते हैं, अब तुम्हारा परीक्षा ले रहे हैं, हम तुम्हें जेल भेज रहे हैं, प्रभु का साय से ये आदेश था। मैं जेल गया और जेल से जो है Ram Mandir निर्माण से पहले मैं निकल गया। तो मैं यहाँ पे जो है इन सब चीज़ों को देख रहा हूँ और दिखा रहा हूँ। फिर भी मैं सड़कों पे हूँ, नाली के बारे में बात कर रहा हूँ, रोड के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में, बिजली के बारे में, इलेक्ट्रिसिटी के पोल के बारे में। देखिए यहाँ पे कितना ऊंचा ऊंचा इलेक्ट्रिसिटी का पोल है और बिहार का एयरपोर्ट है, वहाँ पे जो है बावना लाइट लगा दिया गया है इतना बड़ा बड़ा। अब उस बावना लाइट के बारे में जब मैंने वीडियो बनाया था बहुत वायरल हुआ था। उससे क्या होता है, ट्रक वाले जाते हैं उनको, उनसे लाइट टूट जाता है, मोटरसाइकिल वाले जाते हैं उस पर कोई औरत बैठी रहती है, उसका दुपट्टा फंस जाता है उस लाइट पे। जरा सोचिए मतलब कि कितना कम दिमाग के लोग हैं। क्यों ऐसा छोटा लाइट लगाया गया? क्योंकि बगल में जो है बाउंड्री वॉल बड़ा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें मैं पहले भी दिखाता था, जेल से निकलने के बाद भी दिखा रहा हूँ। और
लेकिन कह रहे हैं कि आप अब नेतागिरी में आ रहे हैं, नेता बनना चाहते हैं। ये सब इसलिए किया कि कहीं ना कहीं मनीष नेता बने, नेता बनने के बाद कहीं ना कहीं नेतागिरी में आ रहे हैं।
क्या बात करते हैं, अपराधी लोगों को तो आप लोग नेता बनाते हैं बड़ी चाव से, और उससे ये सवाल नहीं पूछते हैं कि तुम अपराधी हो तो काहे नेता बन रहे हो, काहे कि बगल से एगो पिस्टल निकालेगा इधर ठाए कर देगा, बस आपका सवाल जो है सारा फाए से ऊपर चला जाएगा। काहे नहीं पूछते हैं? बहुत सारे अपराधी लोग नेता बन जाते हैं, जाइए माइक ठूसिए और पूछिए कि काहे तुम नेता बन रहे हो, तुम नेता के लायक नहीं हो, नेता के लायक नहीं हो। गंदा ना, नाला है तो उसमें और गंदगी फैलाएंगे कि अच्छे लोग जाके उसको साफ करेंगे? बताइए। ये सवाल जो बार बार मेरे से पूछा जा रहा है, बुरा मत मानिएगा, ये सवाल जो है उन अपराधियों से, उन बाहुबलियों से क्यों नहीं पूछा जा रहा है जो बिहार में जो है अपराध की घटना को अंजाम देने के बावजूद जो है विधायक, सांसद और मंत्री तक बन चुके हैं? जरा बताइए, उनसे क्यों नहीं पूछा जा रहा है? जो बिहार को लूट रहे हैं उसके बावजूद जो अभी है ना बिहार में एगो नेता बार बार बंदूक दिखाते रहते हैं, है कि नहीं? पत्रकारों को धमकाए, गाली दिए, मारे भी, है कि नहीं है? उनका वीडियो वायरल हुआ था कि नहीं हुआ था? काहे नहीं पत्रकार लोग धरना पे बैठ गया कि पत्रकारों का अपमान किया है? काहे नहीं? काहे बंदूक दिखा रहा था पत्रकार को? क्यों नहीं? जाइए सवाल पूछ के दिखाइए, दिखाइएगा सवाल पूछ के। तो कड़वे सवाल जो बार बार manish kashyap से हो रहा है, वो कड़वे सवाल उन लोगों से भी हो जो अपराधी हैं और राजनीति में जो गंदगी है और राजनीति में और गंदगी फैला रहे हैं। अच्छ-, अच्छे लोग राजनीति में आएंगे तो क्या गलत है? आप बताइए, आपसे मैं पूछना चाहता हूँ।
नहीं, बिल्कुल आपकी फैन फॉलोइंग
अच्छा, आप अच्छे आदमी हैं कि नहीं हैं? आप राजनीति में आ जाएंगे तो क्या गंदगी फैलाएंगे? मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, आप गंदगी फैलाएंगे कि नहीं फैलाएंगे?
जी नहीं, गंदगी कोई नहीं फैलाएगा, हम भी नहीं फैलाएंगे।
नहीं फैलाएंगे ना। तो अगर मौका मिल,
आपकी भी आपकी भी फैन फॉलोइंग है, लोग कह रहे हैं। मैंने इसलिए सवाल इसलिए किया क्योंकि क्योंकि जब आप जेल से बाहर आए तो मैं देख रहा था कि वहां पर जो भीड़ थी, क्या चाहती है कि बिहार की जनता बदलाव हो बिहार में?
अगर देखिए, देखिए, हाँ ठीक है, वो आपका स-, हाँ ठीक है, वो देखिए, इसीलिए हम लोग जो है मेन घाट से जो है बहुत दूरी पे है, यहाँ पे हैं, नहीं तो जो है अभी बीच में से चार मोबाइल ऐसे घुसता ऐसे घुसता, कैमरामैन को गुस्सा आता, आपको गुस्सा आता, हमको गुस्सा आता, तो ये चीज़ है। तो इसीलिए अभी हम लोग शांति वाले जगह पे आए हैं। देखिए, राजनीति पे प्रश्न उन लोगों से किया जाना चाहिए जो गंदे लोग हैं और राजनीति कर रहा है। अब मोदी जी राजनीति में आए तो क्या गुनाह किए? अटल बिहारी वाजपेयी तो पत्रकार ही थे ना, थे कि नहीं थे? पत्रकार थे, राष्ट्र धर्म और पंचजन में जो है संपादक थे, और वो राजनीति में आए तो राजनीति को गंदा किए कि साफ किए? तो अच्छे लोगों को आना चाहिए। और ये सवाल मेरे से पूछ रहे हैं आप लोग, उससे अच्छा रहेगा कि जो भी अपराधी हैं, जो ब-, बिहार को, यूपी को, अभी उत्तर प्रदेश में हैं हम लोग खड़े, बर्बाद किए हैं, उन लोगों से पूछे तो ज़्यादा।
तो manish kashyap क्या बिहार बदलने वाला है? आप मानते हैं कि बिहार
एकदम बिहार बदलेगा? क्यों नहीं बदलेगा भाई? आपका अयोध्या ब-, आप, आप, आप ये बताइए, आप 10 साल पहले सोचे थे कि अयोध्या इतना खूबसूरत होगा? ए, पीछे घुमाइए कैमरामैन, दिखाइए, इन लोगों से पूछिए, 10 साल पहले ये लोग सोचे थे कि अयोध्या, देखिए वो तो मुंह घुमा, पूछिए
बदलाव बदलाव हुआ कुछ अयोध्या में?
बहुत कुछ हुआ है बदलाव।
है?
पूछिए, 10 साल पहले सोचे थे आप इतना बदलाव होगा?
जी, बहुत कुछ हुआ है। हम जी नहीं ऐसा जी जी क्यों नहीं चाहेंगे हमारा
चाहते हो बिहार भी बदले? manish kashyap जो कर रहे हैं बिहार के लिए,
जी जी जो manish kashyap जी कर रहे हैं, हम लोग भी चाहते हैं कि हमारा पूरा देश बदले।
ये फैन फॉलोइंग है।
चलिए, ये चीज ये ये चीज़ें नहीं, देखिए जब अयोध्या बदल सकता है जिसके बारे में हम लोग कल्पना भी दस साल पहले नहीं कर सकते थे, बिहार भी बदलेगा और डेफिनेटली बदलेगा और हम लोग बिहार को देश का सबसे खूबसूरत राज्यों में से एक राज्य बनाएंगे।
तो चलिए हमारे साथ manish kashyap हैं जो लगातार जिस तरीके से बेबाकी से अपनी बातें रख रहे हैं और जिस तरीके से बिहार को बदलने की एक मन में ठान रखी है, उसके बाद आखिर बिहार को किस तरीके से बदलेंगे वो manish kashyap लगातार अपनी चर्चाओं में बताते हैं। लेकिन जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में ही मनीष जेल से बाहर निकले और 22 तारीख से पहले अयोध्या नगरी में इनका प्रवेश रहा, उस पर इनकी क्या राय रही, आप भी इस खबर पर इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखें। कैमरामैन शिवम यादव के साथ विनोद शर्मा, अयोध्या धाम से।